Gau Sewa Pariwar की Weekly Update में आप सभी का स्वागत है। इस वीक सबसे पहले हमने एक बुल का rescue किया जो रेल की पटरियों के उस पार था। रास्ते में रेल भी गुजर रही थी, लेकिन हमारे सभी rescue हीरो ने उसको जैसे तैसे बचा लिया। उसके पास जाकर हमें पता लगा कि उसके पीठ पर किसी ने भाला या किसी तेज प्रकार के हथियार से हमला किया हुआ है। खैर, उसका हमने इलाज किया और घर पर वापस आ गए। इस बार दूसरा हमारे पास ये एक बैल और ये एक बछड़ा है। इन दोनों की जो टांग थी दोनों की टूटी हुई थी। हमने जैसे तैसे इनके प्लास्टर किया। अब ये दोनों खड़े भी हो रहे हैं और चल फिर भी रहे हैं। खैर, 10-15 दिनों के बाद इन दोनों का प्लास्टर है जो वो हम कट कर देंगे डॉक्टर की सलाह लेकर। बाकी आप इन दोनों का आप हमें नाम भी ज़रूर सजेस्ट कीजिए। तीसरी जो update है वो इस बुल के बारे में है। इस बुल की हालत काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है। आप इसके इधर आ जाओ, आप इसके जो ईयर है उसमें देखोगे कान में बिल्कुल पूरी तरह से कीड़े पड़ चुके थे, लेकिन कल शाम ही डॉक्टर ने आके इसका इलाज शुरू कर दिया है। ये वैसे हमारे पास परसों आया था। इसके जो बचने के चांसेस है, सर्वाइवर चांसेस इसके काफ़ी कम है, लेकिन खैर हम फिर भी प्रयास कर रहे हैं कि ये बच जाए जैसे तैसे। एक हमने एक हमने ये बैल rescue किया है। ये काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव है। इसकी जो पिछली टांग है वो बिल्कुल टूट गई है। इसके इसका जो टांग है ये बिल्कुल टूटी हुई है और डॉक्टर ने हमने पूछा और इसका फ्रैक्चर भी नहीं हो सकता क्योंकि इसकी हड्डी है जो वो बिल्कुल पूरी तरह से क्रैक हो गई है। खैर अभी ये इसका अग्रेसिव का कारण तो हम समझ ही सकते हैं, इसके मालिक ने जो छोड़ा है इसे, शायद उससे ये गुस्सा होगा। बाकी इसके सींग है ये भी बिल्कुल काटे हुए हैं। उस बैल की जैसे ही ये केस एक और हमारे पास आया, इसकी भी टांग है जो बिल्कुल टूटी हुई है पूरी तरह से, तो इसका भी फ्रैक्चर तो खैर अभी नहीं हो सकता, लेकिन ये उस बैल की तरह अग्रेसिव नहीं है, ये काफ़ी शांत स्वभाव की है। करम की update देने से पहले मैं आपको एक और update देना चाहता हूँ जो हमारी ट्रीटमेंट के रिलेटेड है। हमारे सभी जो सेवादार हैं उनको वो ट्रीट एंड स्ट्रीट में इतना ज़्यादा बिज़ी हो गए हैं कि यहाँ पर उनको थोड़ा कम टाइम मिलता है ट्रीटमेंट करने का। तो इसी कारण अब हमारे जो Gau Sewa Pariwar के बच्चे हैं उन्होंने ट्रीटमेंट करना भी शुरू कर दिया है। हम हम सभी में से कोई ना कोई एक जना जो ट्रीटमेंट को पूरी अच्छी तरह से जानता है उनके पास रहता है और उनको ट्रीटमेंट सिखा रहा है ताकि इन फ्यूचर हमें कोई भी प्रॉब्लम ना आए अगर हम कहीं अपने बाहर काम से हो या किसी भी ट्रीटमेंट ट्रीट ऑन स्ट्रीट में बिज़ी हों।
कर्म जो है हमारे पास इसी हफ्ते आई थी, ये काफ़ी प्यारे स्वभाव की है और इसके जो पिछली टांग है, जो इसके खुर है, जो पूरी तरह से ये इसमें कीड़े पड़े हुए हैं, इसका इलाज भी हमारे यहाँ पर चल रहा है। पंखुड़ी के पीछे साइड बिल्कुल कीड़ों ने खा लिया था, तो इसके जो मैगट वोंड हो रखे थे, लेकिन अब इसके जो कीड़े हैं वो तो कम हो गया है, लेकिन इसका वोंड है जो वो काफ़ी धीरे से हील कर रहा है। हमने डॉक्टर को आज बुलाया है, बाकी इसके जो भी रहेगी आगे की सर्जरी या अपडेट हम आपको देते रहेंगे। मेरे पीछे आप रेशम जी देख रहे हैं। रेशम जी हमारे यहाँ पर फुल टाइम रहते हैं। ट्रीटमेंट को छोड़कर या किसी भी सर्जरी को छोड़कर जो ज़्यादातर रिस्पॉन्सिबिलिटी और यहाँ के काम होते हैं वो हमारे रेशम जी ही देखते हैं। राम Rampeyari बीच में हील करना स्टार्ट कर दिया था Rampeyari ने, लेकिन इसका अग्रेसिव नेचर काफ़ी ज़्यादा है, तो इस कारण यहाँ पर इसने दोबारा से चोट खा ली। तो आप देख सकोगे तो इसका जो कुछ एरिया है जख्म का वो तो हील कर गया, लेकिन कुछ थोड़ा ज़्यादा ही डैमेज इसने कर लिया है। आपको याद होगा हमने flying cow की वीडियो आज से दो तीन महीने पहले अपने चैनल पर डाली थी। इसकी जो आगे वाली टांग थी उसमें प्लास्टर लगा हुआ था और ये चल फिर भी नहीं पा रही थी। खैर अब इसका जो प्लास्टर है वो तो अब निकल चुका है और आप देख भी रहे हो कैसे ये अब दौड़ रही है। हमारे हॉस्पिटल की बाउंड्री की हमने साइड में कंबलों को सुखाना शुरू कर दिया है, क्योंकि अब सर्दियां आ गई हैं और इन सभी गाय वंश को और बैल बछड़ों को कंबल की ज़रूरत होगी। आप हमें कंबल डोनेट भी कर सकते हो। Donation के लिए हमारी बैंक इंफॉर्मेशन सारी नीचे मेंशन है। हॉस्पिटल में सभी एनिमल्स की हेल्थ के साथ साथ हमने आप देख सकते हैं ग्रीनरी का भी खास ध्यान रखा है। इधर आप देख सकते हैं हमने धनिया मेथा लगाया हुआ है। जैसे कि अभी हमारे सभी सेवक बीमार पड़ गए थे तो हमने यहाँ पर ग्लो लगाई हुई थी, तो उस समय वो ग्लो हमारे काफ़ी काम आई। Bravo के पास लोग किसी टाइम खड़े भी नहीं होते थे, क्योंकि इसके ना जो सिर था इसमें पूरी तरह से वोंड था और काफ़ी स्मेल आती थी, तो लोगों को इरिटेशन थोड़ी होती थी। तो अब इसको डॉक्टरों ने भी पहले बोल दिया था कि इसको कैंसर है अब, लेकिन Bravo को आप देख सकोगे कि जो वोंड है वो भी बिल्कुल सूख गया है और कोई बोल भी नहीं सकता कि इसको कभी ज़िंदगी में कैंसर रहा होगा। आप मेरे पीछे काफ़ी देखोगे फेवरेट है। फेवरेट किसी टाइम काफ़ी हमारे साथ फ्रेंडली हो गई थी, लेकिन इसका दर्द है जो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और इसका जो हीलिंग है अब नहीं हो पा रही। तो जैसे डॉक्टर ने बताया था कि फेवरेट का एक दिन अंत निश्चित है और इसकी हीलिंग होना काफ़ी मुश्किल है, वैसे हमें दिख भी रहा है क्योंकि ये डे बाय डे कमज़ोर भी हो रही है, लेकिन हम इसकी ड्रेसिंग जो है फेवरेट की रेगुलर कर रहे हैं। आपको बता दें फेवरेट एक कैंसर की शिकार है, गाय है।
धारा को हाईवे से हमने काफ़ी ज़ख्मी रूप से उठाया था। इसके पीठ में से काफ़ी खून की धारियाँ बह रही थी और ये अग्रेसिव था। हमें लग रहा था कि काफ़ी मुश्किल से हम इसको तब जब ये आया था हमारे फर्स्ट चैम्बर में रख रहे थे। खुशी की बात यह है कि अब ये हमारे थर्ड चैम्बर में आ गया है और दूसरा हमसे काफ़ी ज़्यादा ये फ्रेंडली भी अब हो गया है और इसका जो वोंड है आपको कहीं दिखेगा भी नहीं, क्योंकि जो इस क्योंकि जो इसका वोंड है वो पूरी तरह से इसका हील हो चुका है। बाकी जो आप सभी ये गाय भैंस बैल बछड़े देख रहे हैं, ये हमारे इसी एक दो महीने में रिकवर हुए हुए हैं और ये अब तीसरे चैम्बर में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो ये थी हमारी आज की Weekly Update, जो हमने आज के सिर्फ आपको कुछ ही गाय बछड़े बैलों का बताया उनकी हेल्थ के रिलेटेड।